हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का एक बार फिर से parcham Classes पे। और आज दिसंबर का आखिरी हफ्ता, यानी इस साल का अंत, 2023 खत्म हो रहा है, 2024 आ रहा है। और ये हमारा आखिरी हफ्ते की न्यूज़ हमको देखनी है कि इकोनॉमिक्स और फाइनेंस की दुनिया में इस हफ्ते क्या-क्या न्यूज़ आई है, कौन-कौन सी बातें अपने को पता होनी चाहिए, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दे रहे हैं। एसएससी जनरल अवेयरनेस का 2024 का बैच ऐप पर आ चुका है, जिसके अंदर पूरा आपको कंप्लीट जीए का सेक्शन मिलेगा। ठीक है, हमारी पूरी टीम ने मिलकर इसको रिकॉर्ड किया है अपने अपने एक्सपर्टीज की फील्ड के अंदर। Polity, economy, history, science, geography, strategy के सब कुछ कवर होगा। डाउनलोडेबल पीडीएफ्स आपको मिलेंगी, साथ में previous year question paper with mock test paper और लाइव इंटरैक्टिव सेशन आपको मिलेंगे for your doubt problem, doubt solving session. ठीक है, तो अभी देखते हैं आज की Class के अंदर क्या है। बाकी डिटेल आप डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में जाना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऐप का लिंक मिलेगा, वहाँ से ऐप डाउनलोड करके बाकी डिटेल्स आप ऐप से ले सकते हो। ठीक, अभी देखते हैं आगे। अच्छा जी, एक और बात, इसके ऊपर ऑफ भी चल रहा है। ठीक है, पायल, पायल 20 का अगर आप यूज करते हो तो आपको 20% ऑफ मिलता है। एक स्टूडेंट ने पूछ रखा था, मैम पायल 50 करें तो 50% ऑफ मिलेगा क्या? फिर आप पायल 100 ही कर लेते हैं, है ना, 100% मिलता क्या? ऐसा नहीं है, पायल 20 कोड का आपको यूज करना है to get 20% extra off. चलिए जी, पहला, पहली न्यूज क्या है वो हम देखते हैं। काफी छोटी-छोटी और बहुत बेहतरीन न्यूज जो है इस हफ्ते में आई है, देखते हैं। सबसे पहले क्या है, सबसे पहली न्यूज क्या है, ये एक स्कूल बना है, KMBL और आईआईटी कानपुर ने इंडिया का पहला sustainability school जो है वो बना दिया है, लॉन्च कर दिया है। ये KMBL क्या है, Kotak Mahindra bank limited. Kotak Mahindra bank limited ने Indian institute of technology Kanpur के साथ मिलके उत्तर प्रदेश में, किस स्थान पर, उत्तर प्रदेश में Kotak school of sustainability launch किया है। Kotak school of sustainability launch किया है। ये इंडिया का पहला फुली इंटीग्रेटेड स्कूल है सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी के लिए। मतलब कि इसके अंदर जितने भी, जैसे देखो इसके अंदर क्या होगा, मेन फोकस आपको ऐसी टेक्नोलॉजी सिखाने पे होगा जो भविष्य में आपके काम आएँगी। और सस्टेनेबल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एक तो इसमें ऐसी ऐसी चीजें सिखाई जाएँगी जो हमेशा आपके काम आएँगी, और दूसरी ये जो बिल्डिंग है ये ग्रीन बिल्डिंग होगी। यहाँ पे हर उस चीज का ध्यान रखा जाएगा कि पानी की बचत हो, बिजली की बचत हो, ठीक है, इको फ्रेंडली सब कुछ चीजें लगे।
इस तरीके से इस बिल्डिंग को बनाया गया है, सोलर पैनल्स लगाए गए हैं, ठीक है, हवादार कमरे होंगे ताकि फॉर एग्जांपल जैसे कई कंजस्टेड से रूम होते हैं वहां पे दम घुट रहा है, हमको फैन एसी का ज्यादा यूज करना पड़ता है, तो यहाँ ऐसा नहीं होगा, ठीक है, इको फ्रेंडली रूम्स होंगे। तो ये इसलिए इसको sustainability का स्कूल कहा जा रहा है, ठीक है। इसको KMBL ने अपनी corporate social responsibility programme Kotak Karma के द्वारा ये बनाया है। ये इनका CSR programme है Kotak Karma. Corporate social responsibility क्या होती है? जितनी भी कंपनी, अब मान लीजिए मैंने कहीं पे फैक्ट्री बना दी है, ठीक है, अगर वहां फैक्ट्री ना होती तो कोई तो पेड़ पेड़ पौधे कुछ तो होते जो एनवायरमेंट को मदद करते, ठीक है, तब आप अब आपने वहां पे अपनी फैक्ट्री बना दी है, तो क्या रूल बना दिया है कि आपकी जो भी पिछले तीन साल की जो भी कमाई है, पिछले तीन साल की जो भी कमाई है उसका दो प्रतिशत आप समाज को दे दोगे। आप सोशल रिस्पॉन्सिबल बनके, सोसाइटी के लिए रिस्पॉन्सिबल बनके आप सहयोग दोगे, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसको कहते हैं। उस पैसे से ये स्कूल बनाया है, sustainability school जिसको कह रहे हैं, उत्तर प्रदेश में जो बना है, और इनके प्रोग्राम का नाम था कोटक कर्मा, ठीक है। इसकी अगर हम एम की बात करें तो हमको एक तो पेडिग्री एजुकेशन को प्रमोट करना है, research outreach by focusing on enhancing home grown capabilities, home grown capabilities को इनहेंस करना है, ठीक है। कॉस्ट क्या होगा इसका? कॉस्ट होगा 200 करोड़, ठीक। 70 करोड़ जो है Kotak will be contributing 70 crore in the first phase. Phases के अंदर सारा काम होगा। 70 करोड़ रुपए फर्स्ट फेज में दिए जाएंगे और 200 करोड़ का टोटल पूरा प्रोजेक्ट है। 70 करोड़ रुपए जो है वो फर्स्ट फेज में दिए जाएंगे। इसका फीचर क्या होगा? ग्रीन बिल्डिंग बनेगी, जैसे मैंने आपको बताया। मेन कैंपस के अंदर ही एक अलग स्कूल बनाया जा रहा है, जो आईआईटी कानपुर का मेन कैंपस है वहीं पे ही आपको ये स्कूल देखने को मिलेगा। पूरी ग्रीन बिल्डिंग होगी, प्लैटिनम रेटेड होगी। प्लैटिनम रेटेड का मतलब है जीरो वेस्टेज होगा एनर्जी का, वाटर का जीरो वेस्टेज होगा, ठीक है। KSS will led by tenured professors, professors बहुत अच्छे होंगे, लीडिंग इंडस्ट्रीज होगी, ठीक है, और लीडिंग इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स होंगे, पूरे विश्व के जो भी अपने अपने फील्ड में एक्सपर्ट हैं उन प्रोफेसर्स को यहाँ पे लाया जाएगा, ठीक। It will offer both under graduate and post graduate academic and skill building programme. इसके अंदर अंडर ग्रेजुएट यानी यूजी भी आपको करवाई जाएगी और पोस्ट ग्रेजुएट की क्लासेस भी आप लोगों की लगा करेगी थीम ऑफ सस्टेनेबिलिटी पे कि किस तरीके से आप सस्टेनेबल एनवायरनमेंट को या सस्टेनेबल ग्रोथ को प्रमोट कर सकते हो। इस तरीके की चीजें, इस तरीके के कोर्सेज आप लोगों को सिखाए जाएंगे, ठीक है। इसके की पॉइंट्स की बात करते हैं। की पॉइंट्स क्या कहते हैं? KSS will act as a platform for collaborative research, मतलब इसके अंदर कोलैबोरेशन होगा, इसके अंदर कोलैबोरेटिव रिसर्च होगी, ठीक है। मल्टीपल फैसेट्स ऑफ सस्टेनेबिलिटी, मतलब कि बहुत सारी चीजों पे ध्यान दिया जाएगा सस्टेनेबिलिटी की, बहुत सारी चीजों पे ध्यान दिया जाएगा, ठीक है। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होंगे।
अलग अलग डाइवर्स फील्ड जैसे climate economy, climate finance, sustainable society और पॉलिसी, क्लीन एनर्जी, एनवायरनमेंट, इनको लेके कौन कौन से कोर्सेज हो सकते हैं, वहां के पूरी दुनिया के जो बेस्ट परफॉर्म बेस्ट प्रोफेसर्स हैं उनको लाके इस पढ़ाई को करवाया जाएगा। ठीक है, लोगों की स्किल फोर्स के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। और ये क्यों लेके आ रहे हैं, ताकि जो हमारा 2070 का टारगेट है कि इंडिया को नेट जीरो करना है, मतलब नेट जीरो एमिशन पे हमको पहुंचना है 2070 तक, तो उस पर ध्यान देने के लिए ये ये स्कूल जो है वो बनाया जा रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड की बात करें, एमडी और सीईओ है दीपक गुप्ता, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र के अंदर और 2003 में स्टैब्लिश हुआ। टैगलाइन है इसकी लेट्स मेक मनी सिंपल। ठीक है, लेट्स मेक मनी सिंपल। तो ये न्यूज थी पूरी। नेक्स्ट न्यूज क्या है, sovereign gold bond स्कीम को लेके है। इसकी सीरीज थ्री अनवील हो गई है, यानी सीरीज थ्री लॉन्च हो गई है। नोटिफिकेशन नंबर क्या है ये आप देख सकते हो, जिसको गोल्ड बॉन्ड में पैसा लगाना है उसके लिए ये नोटिफिकेशन जरूरी है। दिसंबर 8 2023 को ये लॉन्च किया है, जिसमें क्या कहा गया है, 18 से 22 दिसंबर तक आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको गोल्ड बॉन्ड खरीदने हैं तो। आरबीआई ने जारी किया है 6199 पर ग्राम, यानी कि इकसठ हजार नौ सौ नब्बे रुपया तोला, ठीक है, पर 10 ग्राम का इतना रुपया आपको देना होगा। ठीक, और इसके अंदर ये कहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आरबीआई से कंसल्ट करके 50 पर ग्राम का डिस्काउंट देने की सोच रही है कि हर ग्राम पे 50 का डिस्काउंट, कि आपको ये forty nine six one six one four nine rupees पर ग्राम का मिल जाए, ऐसा भारत सरकार कह रही है। ठीक, द इशू प्राइस जो है वो इतना होगा, मतलब 50 रुपए डिस्काउंट दे दिया भारत सरकार ने। गोल्ड तो था इतने का पर ग्राम रेट था, पर सरकार ने 50 रुपीस डिस्काउंट देके इतना पर ग्राम यानी इकसठ हजार चार सौ नब्बे रुपए पर तोला पर 10 ग्राम आपके लगेंगे अगर आप गोल्ड बॉन्ड खरीदते हो तो। ठीक है, ये गोल्ड बॉन्ड क्या है एक बार देख लीजिए। इसको इशू कौन करता है, आरबीआई करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पे। मैं आपको पहले साधारण भाषा में समझा दूं कि गोल्ड बॉन्ड का मतलब क्या होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो बिगिनर होते हैं वो समझ नहीं पाते। जैसे मान लीजिए आप क्या कह रहे हो, आपको गोल्ड खरीदने का मन है, आपको पता है भारत के अंदर गोल्ड तो बहुत ऐसे लोग इमेज से जोड़ लेते हैं, है ना, कि तेरे पास कितने तोले सोना है, तो अपने यहाँ पे इमेज से जुड़ा हुआ है गोल्ड का वजन। ठीक, तो अब आप एक बात समझो, मान लीजिए आपको 20 या मैं कहूं कि 2 तोले सोना खरीदना है, आपको 2 तोले सोना यानी पर तोले में 10 ग्राम यानी 20 ग्राम अगर आपको गोल्ड खरीदना है, तो भारत सरकार क्या चाहती है कि आप फिजिकल गोल्ड मत खरीदो, आप तो निवेश ही तो करने वाले हो। ज्वेलरी बनानी हो तो बात अलग है, मान लीजिए आपको बिस्किट खरीदना है, ठीक है, आपको 24 कैरेट गोल्ड खरीदना है प्योर, जिसमें ज्वेलरी नहीं बनती, आपको सिर्फ निवेश करना है।
तो अब गोल्ड का क्या सिस्टम है, भारत के अंदर तो इतना गोल्ड है नहीं, अपने को वो दूसरे देशों से लाना पड़ता है। जब दूसरे देशों से लाते हैं तो अपना इंपोर्ट बढ़ जाता है, जिसके चलते भारत में करंट अकाउंट डेफिसिट की प्रॉब्लम देखी जाती है। तो भारत सरकार ने क्या कहा कि जिसको सिर्फ निवेश करना है, आप गोल्ड ना लेके 20 ग्राम का गोल्ड बॉन्ड ले लो। गोल्ड बॉन्ड ले लो मतलब एक ऐसा कागज का टुकड़ा है जिसपे सरकार ने कह दिया कि हाँ जी आपका 61,490 रुपीस पर 10 ग्राम के हिसाब से आपने 20 ग्राम गोल्ड खरीद लिया है, ठीक है। गोल्ड नहीं दिया आपको, ये बॉन्ड दे दिया। पांच साल के बाद, फाइव इयर्स के बाद आपको पर साल ढाई परसेंट रेट के हिसाब से आपको हम मुनाफा दे देंगे। हर साल आपको ढाई परसेंट रेट के हिसाब से आपको मुनाफा मिल जाएगा। आपको क्या चाहिए, गोल्ड क्यों निवेश करना है आपको? ताकि उसके वैल्यू बढ़े, आपका पैसा निवेश हो जाए। तो आप निवेश फिजिकल गोल्ड में ना करके गोल्ड बॉन्ड खरीद लो। पांच साल की मेच्योरिटी होगी, ठीक है। तो अब बताया है कि ये बॉन्ड इतने रुपए के मिलेंगे, तो पर्टिकुलर आरबीआई नोटिफिकेशन जारी करके बताता है कि अब अब आप गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हो और इस डेट को आपको ये गोल्ड बॉन्ड मिलेंगे, ठीक है। तो ये गोल्ड बॉन्ड स्कीम है ताकि आपको फिजिकल गोल्ड ना खरीदना पड़े। कौन खरीद सकता है इस गोल्ड बॉन्ड को? कोई भी इंडिविजुअल खरीद सकता है, ठीक है। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली खरीद सकती है, किसी ट्रस्ट के नाम पे, यूनिवर्सिटी के नाम पे, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन के नाम पे खरीदा जा सकता है। टेनोर क्या है इसका? वैसे तो आठ साल है, वैसे तो टेनोर इसका आठ साल है, लेकिन पांच साल के बाद आप अपना पैसा वापस निकाल सकते हो इस बॉन्ड से, ठीक है भाई। जरूरी नहीं है ना कि आठ साल आप रखो, आपका मन है मैं तो बेच दूं, तो आप क्या करोगे, ये बॉन्ड किसी और को बेच के पांच साल के बाद आप ये ट्रेडिंग कर सकते हो। यानी पांच साल लॉकिंग पीरियड है, आठ साल का पूरा पीरियड होता है। कम से कम एक ग्राम गोल्ड आप खरीद सकते हो, ज्यादा से ज्यादा इंडिविजुअल चार केजी गोल्ड खरीद सकता है। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली जो है फोर केजी खरीद सकता है, ठीक है। ट्रस्ट को बीस किलो मैक्सिमम खरीदने का दिया हुआ है कि आप मैक्सिमम बीस केजी गोल्ड खरीद सकते हो। जॉइंट होल्डर जो है वो भी मिलके, जॉइंट होल्डर जैसे मैं या मेरे साथ कोई और जॉइंट होल्डर चार केजी सोना मैक्सिमम खरीद सकते हैं। मिनिमम सबके लिए है वन ग्राम गोल्ड, ठीक है। इसके प्राइस जो है वो आरबीआई जारी कर देता है। सेल्स चैनल कहां कहां आपको मिलेगा ये, ये शेड्यूल कमर्शियल बैंक में आपको मिल जाएगा। ये जो गोल्ड बॉन्ड है शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स में आपको मिल जाएंगे, लेकिन small finance bank, payment bank और आरआरबी में आपको ये नहीं मिलेगा, ठीक है। इंटरेस्ट रेट क्या होगा, ढाई परसेंट पर एनम, और सेमी एनुअली हर छठे महीने के बाद आपको ब्याज मिलता रहेगा। कोलेट्रल, कोलेट्रल आप यूज कर सकते हो, मतलब इन बॉन्ड को मान लीजिए इन बॉन्ड को गिरवी रख के आप कोई और लोन भी ले सकते हो, इन बॉन्ड्स को आप एज अ कोलेट्रल भी यूज कर सकते हो। टैक्स ट्रीटमेंट क्या है, कैपिटल गेन्स टैक्स जो है on redemption of SGP to an individual exempted, आपको सीजीटी इस पे नहीं देना, सीजीटी नहीं देना, कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं देना। ट्रेडेबल है, आप किसी और को भी बेच सकते हो पांच साल के बाद, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो गोल्ड बॉन्ड को लेके थी जो मैंने आपको बताई। अभी नेक्स्ट न्यूज क्या है, नेक्स्ट न्यूज है स्टूडेंट, पब्लिक सेक्टर बैंक ने 10.42 लाख करोड़ के लोन्स जो हैं वो राइट ऑफ कर दिए हैं 9 साल में और 15.45% रिकवर कर लिया है। राइट ऑफ का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था, लोन राइट ऑफ का मतलब क्या होता है, आप अपनी बैलेंस शीट से एक बार के लिए उनको हटा देते हो कि हम इसको बाद में देखेंगे, बाद में रिकवर करेंगे, एक बार हम इसको बैलेंस शीट से हटा रहे हैं, ठीक है, और बाद में हम इसको रिकवर कर लेंगे ताकि आपकी बैलेंस शीट साफ सुथरी और बिल्कुल क्लियर दिखे, ठीक है, इसलिए हम लोन को रिटर्न ऑफ कर देते हैं, राइट ऑफ कर देते हैं। तो क्या कहा गया है कि 10.42 लाख करोड़ तो अपन ने राइट ऑफ कर दिया जिसे भविष्य में ले लेंगे, और 15% जो लोन है वो आपने रिकवर कर लिया है, ठीक है। पब्लिक सेक्टर बैंक की बातें हैं ये 2014-15 से 2022-23। लोन राइट ऑफ का मतलब क्या है वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। रिकवरी कैसे कैसे हुई, डेट डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल्स बनाए हुए हैं। नरसिम्हा कमेटी ने ये कहा था 2002 में कि आप डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल्स बना दीजिए जहां पे पर्टिकुलर डेट को रिकवर करने के केस ही जाएंगे, एनपीए के केस ही जाएंगे। दूसरा सरफेसी एक्ट जिसमें नीलामी होती है कि अगर आप लोन लोन नहीं दे रहे हैं तो आपके जो एसेट्स हैं, जो आपके कोलेट्रल है, हम उनकी ऑक्शनिंग कर रहे हैं, नीलामी कर रहे हैं, तो सरफेसी एक्ट के माध्यम से रिकवरी हुआ। फिर ये तो इंडिविजुअल पर्सन का अगर कोई डेट का केस है, इंडिविजुअल पर्सन का है, तो वो तो जाते हैं डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल के अंदर, और किसी कंपनी ने लोन लिया हुआ है और वो वापस नहीं कर रहे तो उनका केस जाता है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के अंदर। तो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 का, इसने भी बहुत सारा पैसा रिकवर करके दिया है। तो ये सारी बात थी, ये सारी इंफॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी। ये तो थी पब्लिक सेक्टर बैंक की। अब पब्लिक सेक्टर बैंक में तो schedule commercial bank, non schedule commercial bank, ठीक है, और आपका जो प्राइवेट सेक्टर बैंक, समझ बा, बात समझ आ रही है ना? जैसे अलग अलग कैटेगरी होती है, अलग अलग कैटेगरी होती है। पब्लिक सेक्टर बैंक का मतलब है वो बैंक जहां पे 51% से ज्यादा शेयर भारत सरकार के ही हो, उनको कहते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक, लाइक सरकारी बैंक जिनको आप कह देते हो। ये लिखा हुआ है schedule commercial bank. Schedule commercial bank कौन से होते हैं? वो पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं, या वो मैं कहूंगी कि वो वाले बैंक्स होते हैं जिनका नाम आरबीआई एक्ट 1934 की आरबीआई एक्ट 1934 की शेड्यूल 2 के अंदर लिखा हुआ है, उनको हम शेड्यूल कमर्शियल बैंक कहते हैं। ये बैंक काफी इंपॉर्टेंट होते हैं और भारत सरकार जब भी कोई स्कीम लाती है तो इन्हीं बैंक्स के माध्यम से उनको लॉन्च करती है। तो शेड्यूल कमर्शियल बैंक अगर आपसे कोई पूछ ले तो आप कहोगे वो पब्लिक या प्राइवेट बैंक, ये पब्लिक भी हो सकते हैं, प्राइवेट भी हो सकते हैं। वो बैंक्स जिनका नाम आरबीआई एक्ट 1934 के शेड्यूल 2 में लिखा हुआ है उनको शेड्यूल कमर्शियल बैंक कहते हैं। तो शेड्यूल कमर्शियल बैंक ने 10.57 लाख करोड़ के लोन्स राइट ऑफ कर दिए हैं और 7.15 लाख करोड़ जो है वो रिकवर कर लिए हैं, ठीक है। अब इनका मतलब मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, रिकवर क्या होता है, राइट ऑफ क्या होता है, तो आपको ये न्यूज जो है वो याद रखनी है for public sector bank and schedule commercial bank. Now the next news is इंडिया का जो आईआईपी है, इंडेक्स ऑफ industrial production, यानी पहले की तुलना में प्रोडक्शन कितना हुआ, पहले की तुलना में प्रोडक्शन कितना कम या ज्यादा हुआ, ये इंडेक्स फॉर industrial production यानी आईआईपी बताता है। तो इंडिया का जो आईआईपी है पिछले 16 महीनों से हाई हो रहा है, मतलब पिछले 16 महीनों में उतना नहीं हुआ जितना अब हाई हो गया है। That is 11.7% in October 2023। Retail retail inflation वो भी बढ़ता जा रहा है, ठीक। तो जो आपका आईआईपी है वो बढ़ के 11.7% से बढ़ गया है, ठीक है। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में इजाफा देखा गया, देन इलेक्ट्रिसिटी में और फिर माइनिंग में, ठीक है। देख रहे हो मैन्युफैक्चरिंग में 10.4, इलेक्ट्रिसिटी में 20.4% और माइनिंग में 13.1, यानी सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी चीजों का इलेक्ट्रिसिटी फील्ड के अंदर आपने देखा प्रोडक्शन, फिर मैन्युफैक्चरिंग में, फिर माइनिंग में एंड देन मैन्युफैक्चरिंग में, ठीक है। ये जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है इससे ये पता लगता है भारत का जीडीपी भी बढ़ेगा आने वाले समय में। एक एडवांस एस्टिमेट अगर हम देखें तो 5 जनवरी 2024 के बाद वाला जो हम जीडीपी निकालेंगे वो काफी हाई होने वाला है अगर हम इस टारगेट को देखते हैं तो। रिटेल इन्फ्लेशन यानी जो सीपीआई है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, वो भी इंक्रीज हो रहा है, 5.55% से हो गया, क्योंकि वेजिटेबल के प्राइसेस के अंदर बहुत सारा सीजनल हाइक देखा गया है, जिसके चलते रिटेल इन्फ्लेशन भी जो है वो ज्यादा हो रहा है। आरबीआई जो है अपने अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ प्रोजेक्शंस को एडजस्ट कर रहा है, ठीक। और दिसंबर क्वार्टर के लिए उन्होंने आरबीआई ने 6.5% जीडीपी एक्सपेंशन बताया है। तो आरबीआई की फोरकास्टिंग कहती है कि जीडीपी एक्सपेंशन 6.5% से होगा। अगली न्यूज है, Maharashtra become largest economy in India, UP become second largest. जो <clears throat> इंडिया की जीडीपी है उसमें सबसे ज्यादा शेयर किस स्टेट का है, अगर ये बात आपसे कोई पूछे तो आप बताओगे महाराष्ट्र का है। सबसे ज्यादा शेयर किसका है? महाराष्ट्र का है, ठीक है। कितना कितना? 15.7% शेयर महाराष्ट्र का है। दूसरे नंबर पे है उत्तर प्रदेश, 9.2 शेयर इंडिया की जीडीपी में। थर्ड है तमिलनाडु 9.1, फोर्थ है गुजरात 8.2, फिफ्थ है वेस्ट बंगाल 7.5% शेयर है जीडीपी में, कर्नाटका है देन 6.2, राजस्थान है 5.5, आंध्र प्रदेश 4.9, 4.9 एंड मध्य प्रदेश है 4.6%। इतना परसेंटेज शेयर है इनका भारत की जीडीपी के अंदर। तो अगर कोई पूछे लार्जेस्ट किसका शेयर है तो महाराष्ट्र का है। क्यों है वो आपको पता ही है, बहुत बड़े बड़े पोर्ट्स लगते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी वहां से कॉटन की इंडस्ट्रीज जो है वो ग्रो कर रही है महाराष्ट्र में। पूरा हमारा सिनेमा जगत वहीं पे है, बॉलीवुड फिल्म सिटी सारी वहीं पे है, जिससे बहुत सारा फंड जो है निकलता है, ठीक है। यूपी के बात करें तो यूपी का जो क्राइम रेट है वो बहुत कम हो गया है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम तो जीरो तक हो गया है, ठीक है। हमें एलिमिनेट करना है, बिल्कुल जड़ से ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को एलिमिनेट करना है।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर भी, यानी कि काम करने में सहूलियत, वो भी उत्तर प्रदेश की बात करें तो वो सेकंड रैंक पे आ गया है। ठीक है, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में ये बताया गया कि 40 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट यूपी के अंदर हुआ है, यानी यूपी काफी ग्रो कर रहा है, ऐसा इसके अंदर बताया जा रहा है। अगली न्यूज है, Reliance General Insurance introduces Reliance Health Global Insurance Policy. Reliance General Insurance ने एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है reliance health global industry policy. ठीक है, इसमें क्या लिखा है इसके अंदर, it is the first global health insurance policy that cover emergency and planned treatments. ये ऐसा ग्लोबल हेल्थ इंश्योरेंस है। ग्लोबल का मतलब ना केवल भारत में बल्कि विदेश के अंदर भी आप अपनी कोई हेल्थ को सही कराते हो या हेल्थ चेकअप्स कराते हो तो उसका भी रिफंड आपको यहाँ से मिलेगा, उसका भी पैसा आपको यहाँ से मिलेगा। यानी ये ग्लोबल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, पूरे विश्व को कवर करेगा। ठीक है, इमरजेंसी कोई बीमारी आ गई है उसको भी पैसा वापस देता है, और कोई प्लान्ड ट्रीटमेंट है जैसे घुटनों की सर्जरी है, हमने पहले ही प्लान करवा रखा है कि हम उस वक्त करवाएंगे, तो उसका पैसा भी आपको पैसा मिलेगा। सम की कोई दिक्कत नहीं है, कितना भी पैसा हो, ऐसा कोई लिमिट नहीं लगा हुआ कि इतना ही परसेंट हम देंगे, तो कोई लिमिट नहीं है। ठीक है, a health policy without borders, इसकी टैगलाइन है a health policy without borders. अभी तक क्या होता है कि भाई भारत के अंदर इलाज कराए तो आपको पैसा मिलेगा, अब भारत से बाहर भी आप इलाज करा रहे हो तो आपको पैसा मिलेगा। इसके चार प्लान है, elite, elite plus, royal, royal plus. ठीक है, फीचर क्या है, बच्चों का अगर इंश्योरेंस पॉलिसी देखें तो 91 डेज से लेके 25 साल के लोगों का इंश्योरेंस होगा। एडल्ट्स की बात करें तो 18 साल से पैंसठ साल के बच्चों, पैंसठ साल के लोगों का होगा। ठीक है, एक साल, दो साल, तीन साल की पॉलिसी पीरियड आपको मिल जाएगा। सम जो है वो कह रहा है कितना कवरेज मिलेगा, वन मिलियन यूएस डॉलर, यानी आठ पॉइंट थ्री जीरो करोड़ रुपए का इंश्योरेंस आप लोगों को मिल जाएगा। की पॉइंट्स की बात करें तो ये सब कुछ इंक्लूड करता है, स्पेशल ट्रीटमेंट तो neuro surgery, bypass surgery, cancer etcetera, यानी बड़ी-बड़ी बीमारियों के पैसा भी आपको यहाँ मिलेगा। ट्रैवल का भी प्रोविजन है, ट्रैवलिंग अलाउंसेस, जो ट्रैवल का जो खर्चा लगा है वो भी वापस मिलेगा। अकोमोडेशन, कहीं बाहर जाके रह रहे हो, होटल ले रहे हो, कहीं पे कोई फ्लैट लिया है अगर इलाज करवाने के लिए, तो वो पैसा भी मिलेगा। वीजा का पैसा, असिस्टेंट सर्विसेज का, एड्रेसिंग का, मतलब ये सब कुछ चीज कवर कर रहे हैं, सब कुछ चीज कवर कर रहे हैं। Ambulance service, organ donor expenses, ठीक है, रूम रेंट का कोई लिमिटेशन नहीं है, कितने ही महंगे रूम में रहो आप हॉस्पिटल में। तो ये जो है ये एक नया इंश्योरेंस का फैसिलिटी आई है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक, अगली न्यूज क्या है, Indian banks global presence expanded. RBI की जो आईटीबीएस सर्वे है उसने बताया कि इंडिया का जो global presence है बैंक्स का वो बढ़ता जा रहा है।
RBI release the annual survey on international trade in banking service. ITBS का मतलब है international trade in banking service, ठीक है। एनुअल सर्वे आया आरबीआई का और उन्होंने ये सर्वे जारी किया है 22-23 के अंदर। Cross border banking service, Bharat के 14 इंडियन बैंक्स और 44 फॉरेन बैंक्स की ब्रांचेस या सब्सिडरीज देखें तो इंडिया के बैंक्स का जो एक्सपेंशन है वो होता जा रहा है। क्रॉस बॉर्डर बैंकिंग सर्विसेज हम ज्यादा दे रहे हैं, ठीक है। इसके अंदर फंड बेस्ड बैंकिंग सर्विस है, एनकम्पासिंग डिपॉजिट्स है, क्रेडिट्स है, फाइनेंशियल ऑक्सिलरी सर्विस है। ये सारी सर्विसेज, ये सारी फैसिलिटीज हमारे बैंक अब फॉरेन के अंदर भी दे रहे हैं, यानी प्रेजेंस बढ़ रहा है इंडियन बैंक्स का। इंडियन बैंक्स जो है सब्सिडरी रूट के माध्यम से, यानी अपनी अपनी ब्रांचेस सब्सिडरी के माध्यम से increase in employ strength, foreign branches में एम्प्लॉय स्ट्रेंथ भी बढ़ रहा है, सब्सिडरीज भी बढ़ रही है, number of branches, employees in foreign bank वो, वो भी इंक्रीज हो रहा है। यानी कहने का मतलब क्या है, अपने जो बैंक्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। There is expansion of the overseas business of Indian banks, witnessing growth in deposit and lending activity. Bharat के जो इंडियन बैंक्स हैं, भा-, जो इंडियन बैंक्स हैं वो फॉरेन में जितनी भी उनकी ब्रांचेस हैं, फॉरेन में जितनी भी ब्रांचेस हैं उनका डिपॉजिट का ग्रोथ भी बढ़ा है और उनकी लैंडिंग एक्टिविटी भी बढ़ी है। मतलब वो फॉरेन में डिपॉजिट भी बहुत ले रहे हैं और लैंड भी बहुत कर रहे हैं, ठीक है। Foreign bank in India experience a decline in aggregate deposit. क्या कहता है foreign banks in India, Bharat के अंदर जो विदेशी बैंक है, ऊपर मैंने बात की इंडियन बैंक्स जो फॉरेन में है उनका काम बढ़ रहा है, लेकिन जो फॉरेन बैंक इंडिया के अंदर है उनका एग्रीगेट डिपॉजिट कम हो रहा है, क्रेडिट कम हो रहा है, क्योंकि अब हमारे ही बैंक्स ऐसे हो गए हैं जो विदेशों तक फैसिलिटी देते हैं, ठीक है। तो हमको फॉरेन बैंक्स की इतनी ज्यादा नीड रही नहीं है, ठीक। टोटल इनकम एसेट कितना हो रहा है वो आप देख पा रहे हो। इंडियन बैंक की ब्रांचेस का 3.9% से इंक्रीज हो गया है, पहले जितना था और अब जितना है 3.9% से इंक्रीज हो गया है, ठीक है। Foreign bank in India had a higher, higher fee income share at 11.5%, fee का इनकम शेयर भी बढ़ गया है। इंडियन बैंक ब्रांचेस यूएई के अंदर हाईएस्ट फी इनकम चार्ज कर रही है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर इंडियन बैंक्स जो है वो हाईएस्ट फीस चार्ज करते हैं, देन यूनाइटेड किंगडम में, देन हांगकांग में और देन सिंगापुर में। सबसे ज्यादा फीस जो है हम वहां पे यूएई में चार्ज कर रहे हैं। अगली न्यूज क्या है? नेक्स्ट न्यूज है एलआईसी ने ग्रेचुटी को इंक्रीज कर दिया है 3 लाख से 5 लाख। जो एक्स्ट्रा इनकम कंपनी देती है अपने एम्प्लॉइज को, अपने एजेंट्स को, वो 3 लाख से बढ़ा के 5 लाख कर दी है, ठीक। This regulation will be called the life insurance corporation of India agent amendment regulation.
कुछ अमेंडमेंट किया है इन्होंने अपने एजेंट्स के नियम में, और उसके अंदर कहा है कि जो इनका ग्रेट्यूटी का जो लिमिट था वो तीन लाख से बढ़ा के पांच लाख कर दिया है। ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इसको अप्रूवल दे दिया है वेलफेयर मेजर के नाम से, ताकि उनका वेलफेयर हो, इस नाम से उनके पैसे बढ़ा दिए हैं। ठीक है, enhancement of gratuity limit include uniform rate of family pension. Family pension भी जो है उसका भी एक यूनिफॉर्म रेट कर दिया है। ठीक है, तो ये जो है ये पूरी न्यूज थी एलआईसी को लेके। अगली न्यूज है वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में ये कहा है ग्लोबल remittance chart के हिसाब से भारत रेमिटेंस के लिए टॉपर रहा है। टॉपर रहा है यानी रेमिटेंस क्या होता है ये समझिए। रेमिटेंस होता है स्टूडेंट्स, रेमिटेंस क्या होता है, मान लीजिए आप इंडियन ओरिजिन के हो, आप इंडियन सिटीजन हो, इंडियन ओरिजिन के हो, अब आप विदेश में गए हुए हो किसी पर्पस, किसी पर्पस से आप एमिग्रेट हो गए हो, ठीक है, आप एमिग्रेंट हो, आप एमिग्रेट हो गए हो किसी वजह से। अब आप फॉरेन में जो भी आपको सर्विस, जो भी सैलरी आपको मिल रही है, उस सैलरी का एक हिस्सा आप अपनी फैमिली को अपने ओरिजिनल नेशन में भेज रहे हो। आपकी फैमिली तो यही है, आप काम के पर्पस से विदेश गए थे, अब अपनी इनकम का एक हिस्सा आप अपनी फैमिली को भेजते हो, तो जो अमाउंट आप भेज रहे हो उसको कहते हैं रेमिटेंस। तो भारत के सबसे ज्यादा बच्चे विदेशों में हैं और ऐसे ऐसे देश के अंदर है जहां पे सैलरी पैकेज अच्छा है, तो एक बड़ा हिस्सा, एक बड़ा शेयर वो अपनी फैमिली को भेजते हैं। इस वजह से इंडिया बहुत लंबे समय से टॉप में ही रहता है, फर्स्ट रहता है रेमिटेंस में। अभी भी इंडिया जो है वो टॉपर है रेमिटेंस में, टॉपर है, ठीक है, टॉपर है भारत। भारत यूएसडी 125 बिलियन इतना रेमिटेंस भारत में भेज रहा है। सेकंड नंबर पे मैक्सिको है, एक बार देख लेते हैं चार्ट। देखिए फर्स्ट नंबर पे आपका इंडिया है, then Mexico, then China, then Philippines and then Egypt. ठीक है, कितना कितना अमाउंट आपके देशों में आ रहा है वो भी आप देख पा रहे हो। भारत का है 125 बिलियन यूएस डॉलर। इंडिया का पोजीशन क्या कहा जा रहा है, एक तो यूएस के अंदर टाइट लेबर मार्केट होने के कारण ये रेमिटेंस बढ़ गया है। ठीक है, यूरोप के अंदर एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ बहुत ज्यादा हुआ है, इस वजह से जो इंडियंस यूरोप के अंदर काम कर रहे थे बड़ा अमाउंट भारत में भेजने लगे। ठीक, south east, south Asian region के अंदर जो ये रेमिटेंस है ये बढ़ता जा रहा है। रेमिटेंस इतना हमने एस्टिमेट किया था, ठीक, 2022 में 12% ग्रोथ था, अब की बार 7.2% है। अदर रीजनल फ्लो की बात करें तो मिडल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के अंदर डिक्लाइन देखा गया है, पहले की तुलना में कम रेमिटेंस यहाँ पे आ रहे हैं लगातार दूसरे साल में। इजिप्ट के अंदर सबसे कम रेमिटेंसेस जो है वो आते हैं, इजिप्ट के अंदर बहुत कम रेमिटेंसेस जो है वो आ रहे हैं, मतलब पहले की तुलना में बहुत कम, ऐसा नहीं है सबसे कम, पहले के कंपेयर में इजिप्ट में कम रेमिटेंसेस आ रहे हैं। यूरोप और सेंट्रल एशिया के अंदर भी रेमिटेंस कम हुए हैं, 1.4% से कम हो गए हैं। ठीक है, now the next news is government of India and Asian Development Bank ने 17 बिलियन जापानीज येन लोन जो है वो साइन किया है for Delhi Meerut, Delhi Meerut RRTS corridor. RRTS क्या है? Regional rapid transistor transit system.
सामान की आवाजाही के लिए रेलवे ट्रैक बनाया जा रहा है दिल्ली से मेरठ तक, ठीक है, दिल्ली से मेरठ, मेरठ से दिल्ली। उसके लिए ये 37 बिलियन, 37 बिलियन येन के अंदर लोन है, डॉलर नहीं है, याद रखोगे। 37 बिलियन जापानीज येन जो है ये लोन साइन हुआ है। तीन प्रायोरिटी रेल कॉरिडोर प्लान थे अपने पास, एक था एनसीआर रीजन के अंदर, ठीक है, 2021 में दिल्ली को नेबरिंग स्टेट से, सिटी से कनेक्ट करने का, वो हमने कर दिया मेट्रोज की मदद से। फिर आरआरटीएस एक new dedicated high speed high capacity comfortable commuter service है, ठीक है, एनसीआर के अंदर रीजनल नोएडा से, रीजनल नोड्स से कनेक्ट करने के लिए एक ये प्रोजेक्ट है। और एक दिल्ली मेरठ वाला काम जो है वो शुरू हो चुका है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी क्या है? NCRTC, national capital region transport corporation इसको काम कर रहा है, जिसके अंदर ज्वाइंट वेंचर है दिल्ली की गवर्नमेंट का, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट का और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। ज्वाइंट वेंचर सब लोग मिलकर काम कर रहे हैं। नोट्स की बात करें तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने क्या-क्या फाइनेंस दिए हैं वो आप देख पा रहे हो, ठीक। ये सबसे पहले 500 मिलियन यूएस डॉलर जितना अमाउंट यहाँ पे भेजा है एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है। की पॉइंट्स की बात करें, इससे अर्बन मोबिलिटी इंक्रीज होगी, इकोनॉमिक इंपैक्ट्स जो है ये विमेन को और डिफरेंटली एबल्ड को काफी मदद करेगा, विमेन्स को डिफरेंटली एबल्ड लोगों को काफी मदद करेगा, क्योंकि कनेक्टिविटी बढ़ेगी तो लोगों की आवाजाही बहुत आसान हो जाएगी, ठीक है। इससे रैपिड, सेफ और high capacity commuter transit, travel time reduce हो जाएगा, 3-4 घंटे का समय लगभग 1 घंटे में पूरा हो जाएगा। High speed rail connectivity project जो है चलाए जा रहे हैं। अगली न्यूज है, इंडसइंड बैंक ने industry first programme for diamond industry launch किया है। पहली बार diamond industry के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ है। इंडसइंड बैंक ने इंडस सॉलिटेयर प्रोग्राम, सॉलिटेयर मतलब डायमंड की बात हो रही है, Indus solitaire programme IndusInd bank ने शुरू किया है। ये फर्स्ट कम्युनिटी बैंकिंग प्रोग्राम है for design for diamond industry. इसमें क्या होगा, the programme provides a range of exclusive benefits along with distinct features and offering to customers in the diamond industry. Diamond industry के जितने भी कस्टमर्स हैं उनको कुछ स्पेशल ऑफरिंग्स मिलेंगी। The service includes 24/7 locker access. Locker मिलेगा इंडसइंड बैंक में 24 घंटे सातों दिन, स्पेसिफिक ब्रांचेस पे, किसी किसी ब्रांच पे है, हर ब्रांच पे नहीं होगा। एड ऑन फैमिली अकाउंट, एक इंडिविजुअल का लोकर भी ले सकते हो, पूरा फैमिली का लोकर भी ले सकते हो। डेबिट और क्रेडिट कार्ड, ठीक है, जिस जो, जो डायमंड्स पे आपको कुछ बेनिफिट्स देगा। प्रोग्राम ट्रेडिशनल बैंकिंग के बियॉन्ड जा रहा है, ठीक है, आपको बैंकिंग सर्विसेज जो है वो मिलेंगी। और ये जो इंडसइंड बैंक की जो ब्रांचेस है, कहाँ की, गुजरात की और सूरत की, सूरत की सॉरी और महाराष्ट्र मुंबई की, उन ब्रांचेस में आपको ये फैसिलिटी देखने को मिलेगी। और एक नई ब्रांच इंडसइंड बैंक की सूरत डायमंड बोर्स के नाम से यहाँ पे सूरत के अंदर एक और ब्रांच जो है वो इसकी ओपन हो रही है।
अगली न्यूज क्या है, एचडीएफसी लाइफ ने और Karur Vysya bank, this is KVB, Karur Vysya bank corporate agency arrangement के अंदर एंटर कर रहे हैं। यानी क्या है ये अरेंजमेंट, इसके अंदर bancassurance हो रहा है। करूर वैश्य बैंक के जितने भी कस्टमर हैं उनको अपने बैंक डिपॉजिट के साथ एचडीएफसी का लाइफ इंश्योरेंस भी साथ में मिलेगा। इसको कहते हैं bancassurance. जब बैंक और इंश्योरेंस कंपनी आपस में कोलैबोरेशन कर ले कि तुम्हारे जो बैंक के कस्टमर हैं उनको हम इंश्योरेंस की सुविधा देंगे, उसको कहते हैं bancassurance. तो करूर वैश्य बैंक ने कॉर्पोरेट एजेंसी अरेंजमेंट जो है वो साइन कर लिया है एचडीएफसी लाइफ के साथ। इस अरेंजमेंट में क्या है, जो कस्टमर होंगे करूर वैश्य बैंक के वो HDFC life wide range of customized life insurance products को एंजॉय कर पाएंगे। ठीक है, इससे कस्टमर्स का वेलबींग बढ़ेगा, क्योंकि हमारा टारगेट क्या है 2047 तक, 2047 तक इंश्योरेंस फॉर ऑल, ये अपना टारगेट है। 2047 तक हर किसी के पास इंश्योरेंस की सुविधा होनी चाहिए। जो insurance regulatory development authority of India है, इसने ये कहा है कि 2047 तक हर व्यक्ति के पास इंश्योरेंस होना चाहिए। लाइफ का, हेल्थ का, प्रॉपर्टी इंश्योरेंस कवरेज आपके पास होना चाहिए। ठीक है, तीन पिलर्स एंटायर इंश्योरेंस इकोसिस्टम के अंदर है, कस्टमर, इंश्योरेंस प्रोवाइडर और इंश्योरेंस डिस्ट्रीब्यूटर यानी इंटरमीडिएरी। कस्टमर कौन हो गए? पॉलिसी होल्डर, जो इंश्योरेंस करवाएंगे। ठीक है, इंश्योरेंस प्रोवाइडर को हम क्या कह रहे हैं? इंश्योरर्स, जैसे एचडीएफसी लाइफ इंश्योरर्स हो गए, वो आपको इंश्योरेंस प्रोवाइड कर रहे हैं। और इंश्योरेंस डिस्ट्रीब्यूटर कौन हो गए? जो बीच के एजेंट हो गए। bancassurance क्या है ये बता दिया, जिसमें बैंक और कोई भी इंश्योरेंस कंपनी आपस में एग्रीमेंट कर लेती है। करूर वैश्य बैंक की बात करते हैं तो एमडी सीईओ है बी रमेश बाबू, हेडक्वार्टर करूर तमिलनाडु, 1916 में एस्टैब्लिशमेंट है। टैगलाइन है smart way to bank. HDFC life insurance company, इसके सीईओ है विभा पडलकर, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र, 2000 में ये एस्टैब्लिश हुआ है। तो ये आज की न्यूज थी। एसएससी इकोनॉमी और पॉलिटी का बैच जो है बिल्कुल बेसिक से शुरू होके हाई लेवल तक का ऐप पर है, आप लोग अवेल कर सकते हो इस बैच को। डिटेल्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ऐप पर पहुंचो, देन वहां पे आपको ये डिटेल्स मिल जाएगी। आज का क्वेश्चन क्या है, एक तो हाईएस्ट शेयर, हाईएस्ट शेयर कौन से स्टेट का है, कौन से स्टेट का है, ठीक है, जीडीपी में, इंडियाज जीडीपी में हाईएस्ट शेयर कौन से स्टेट का है, एक तो आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 2 आपको ये बताना है bancassurance क्या होता है, ठीक है, bancassurance क्या होता है, ठीक, बहुत कम शब्दों में कमेंट सेक्शन में मुझे बताना क्या होता है bancassurance और भारत की जीडीपी में हाईएस्ट शेयर किस स्टेट का है। So thank you so much, take care, bye bye.